रांची के इटकी प्रखंड के रहने वाले लोगों ने इस बार दिवाली पर न सिर्फ चाइनीज लाइटों से दूर रहने का संकल्प लिया है, बल्कि पर्यावरण संरक्षण को ध्यान में रखते हुए गोवर्धन दिया जलाने का निर्णय लिया है। जेएसएलपीएस से जुड़ी महिला समूह की सदस्यों ने गोबर, मुल्तानी मिट्टी और ग्वार गम का उपयोग कर गोवर्धन दिए बनाने शुरू कर दिए हैं। गोवर्धन दियों से जहां मिट्टी के कटाव पर काफी हद तक अंकुश लग सकेगा, वहीं मिट्टी के दिए को पकाने में जो ईंधन की खपत होती है उसकी भी बचत हो पाएगी। जेएसएलपीएस की इटकी प्रखंड की block project manager Anupama Sinha ने बताया कि मिट्टी का दिया शुरू में घी या तेल को सोखता है, लेकिन गोवर्धन दिया ईंधन को नहीं सोखता और ज्यादा समय तक जलता है। वहीं जलने के बाद इसका उपयोग खेतों में उर्वरक के तौर पर भी किया जा सकता है।
बड़ी खूबी इसमें है कि इसको पकाने के लिए अलग से भट्टी की ज़रूरत नहीं पड़ती है, कोई प्रकार का ईंधन का ज़रूरत नहीं पड़ता है, बल्कि दो या तीन दिन के अंदर ये धूप में अच्छे से सूख जाता है। ये आपका तेल घी कुछ सोखता नहीं है, जितना है वो अच्छे तरह से ज़्यादा समय तक जलता है। और तीसरी बात है कि यूज़ करने के बाद इसको आप खेत में डाल दीजिए तो ये खाद का भी काम करता है। तो ये एक इको फ्रेंडली चीज़ है।
समूह से जुड़ी महिलाओं ने बताया कि गोवर्धन दिया बनाकर इटकी प्रखंड की 50 से अधिक महिलाओं को रोजगार भी मिला है। ये दिए काफी सस्ते भी होते हैं।
दिवाली के मौके में हम लोग गोबर जो सुखा के और उसको पीस के और हम लोग दिया बना रहे हैं। बहुत सी दीदी लोग अभी जिसके पास अभी कमी है पैसा का, वो गोबर का दिया ले जला के और अपना यूज़ भी कर रही है और कुछ पैसा अपना कमा भी रही है। और कमाने के माध्यम से दीदी लोग बहुत अच्छा रोज़गार मिल रहा है ताकि वो बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रही है।
दीपावली में हमें मतलब दिया बनाने का प्रशिक्षण मिला है, जिसमें कि हमें गोबर गोबर और मुलतानी मिट्टी और कुछ के मतलब केमिकल मिला के उसको बनाया जाता है, जो हम लोग के लिए बहुत सस्ता है। और गोबर जो है हम लोग का घर घर में उपलब्ध होता है, जिसके लिए हम लोग को अलग से पूंजी लगाना नहीं पड़ता है। और इससे हम लोग को मतलब एक तरह से रोज़गार मिल गया है, रोज़गार का साधन मिल गया है, जिससे हम लोग अपनी आजीविका को आजीविका।
गोवर्धन दिए बनाने के काम की शुरुआत में इटकी के पशुपालन विभाग के अफसरों और प्रखंड विकास पदाधिकारी का भी योगदान रहा। ये देखते हुए कि इलाके के अधिकांश किसानों के पास गोवंशीय पशु उपलब्ध हैं, उनकी आय में वृद्धि के लिए ये पहल की गई। महिलाओं को साल भर रोजगार मिले, इसके लिए आने वाले समय में गोबर से ही मोमेंटो, मूर्ति, गमला और अन्य कलाकृतियां बनाने का भी प्रशिक्षण दिया जाएगा, ताकि महिलाएं आर्थिक रूप से सशक्त हो सकें। रांची से एनबीटी ऑनलाइन के लिए रवि सिन्हा की रिपोर्ट।